Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज से हम शुरू कर रहे हैं Class 10 की इंग्लिश। तो मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ Class 10 English का पूरा सिलेबस, चाहे वो लिटरेचर हो, रीडिंग हो, राइटिंग हो या ग्रामर सेक्शन हो। तो अगर आपको पूरे Class 10 English का सिलेबस कवर करना है और लाने हैं 100 में से 100 नंबर, तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को चेक कर सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे चार प्लेलिस्ट गिवन है, एक लिटरेचर की, एक रीडिंग की, एक राइटिंग की और एक ग्रामर की, जहाँ से आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। आज हम शुरू कर रहे हैं Class 10 English First Flight book का पहला चैप्टर a letter to god से। और जल्दी से मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में a letter to god के राइटर का नाम। तो भाई राइटर का नाम बताना एक अपने फेवरेट इमोजी के साथ। हर एक चैप्टर में हमारी एक, एक टाइप का ट्रेडिशन बनाते हैं, जो भी आपके राइटर का नाम है ना, ऐसे बोर्ड एग्जाम के टाइम पे रट्टे नहीं मारने पड़ेंगे फिर, ठीक है। राइटर का नाम बिल्कुल सही स्पेलिंग के साथ में, मैं तो बताऊंगी नहीं राइटर कौन है या ऑथर कौन है, पोएट कौन है, पोएटिस कौन है, आपको खुद बताना है उनका नाम एक अपने फेवरेट इमोजी के साथ, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अब अपने इस चैप्टर को, a letter to god. होने क्या वाला है इस लेटर टू गॉड का जो मेन कैरेक्टर है वो एक फार्मर है, उसका नाम है लेंचो, ठीक है। ये मेक्सिको वाले हैं, ठीक है, इनके अलग अलग से नाम होते हैं ऐसे ही, ठीक है। तो होता क्या है, आपने वो कहावत सुनी होगी कि अगर किसी चीज़ को शिद्दत से चाहते हैं तो पूरी दुनिया, पूरा यूनिवर्स और भगवान हमारे को वो ज़रूर प्रोवाइड करते हैं अगर हम उसको दिल से चाहते हैं, और अगर हम भगवान से सच्चे मन से प्रार्थना करते हैं तो वो भी पूरी हो जाती है। तो ऐसा ही आपको सीख मिलेगी। पहला दिन है आपका, मतलब आप समझो कि ये सोचो कि आप 10th English का ये चैप्टर पढ़ रहे हो, एक इतनी अच्छी सीख आपको मिले कि अगर आप उम्मीद रखोगे, अगर आप मेहनती इंसान हो और अगर आप होप करते हो और विश्वास करते हो किसी चीज़ पे, तो वो डेफिनेटली आपको मिलेगी। इसलिए मैं हमेशा आपको कहती हूँ, अगर आप 10th में हो, आपके पहले कितने भी मार्क्स आए हो, इस साल एक एम बनाओ, एक विजन बनाओ, हमने लाने हैं 99%। मेहनत करो, उम्मीद नहीं छोड़नी है, जैसे लेंचो नहीं छोड़ेगा, एंड डेफिनेटली मेरे भाई बहन 99% लाएंगे, ठीक है, लाने वाले हैं ना। तो ऐसा ये चैप्टर है। तो होता क्या है, लेंचो नाम का एक फार्मर है, ये देखो, ये लेंचो को मैंने यहाँ पे डिसाइड कर लिया, ये लेंचो, ठीक है। तो भाई ये लेंचो नाम का फार्मर है, इसका ना घर है पहाड़ी की चोटी पे, ठीक है, पहाड़ी के ऊपर बिल्कुल एक अकेला से इसका घर है। ये देखो, एक बार मैंने इंस्टाग्राम पे इसकी रील अपलोड करी थी, एक घर मुझे दिखा था, बिल्कुल ऐसा लगा देख के लेंचो का घर है, ठीक है। तो ये लेंचो का घर था, ठीक है, पहाड़ी की चोटी पे, और इसके घर के आसपास में इसकी फील्ड थी, इसका पूरा का पूरा खेत था। खेत पे क्या लग रखे थे, भुट्टे। भुट्टे कौन होते हैं ना, अभी गर्मी में तो वैसे भी इतने सारे लोग बॉयल कॉर्न, अलग अलग से कॉर्न के डिशेस खाते हैं हम लोग, ठीक है। तो भाई इसके खेत पे भुट्टे थे और ये उग रहे थे और बिल्कुल ना पक चुके थे, फूल आ चुके थे उन पे, एंड बस हार्वेस्टिंग के लिए रेडी थे। बस इसकी फसल को एक बारिश की ज़रूरत थी। बारिश मतलब डाउनपॉर लिखा है बुक के अंदर, डाउनपॉर मतलब रेन की ज़रूरत थी इसकी फसल को। तो ये सुबह का समय था, ये सुबह से अपने घर के बाहर खड़े होके अपने खेत को निहार रहा था और ये चाह रहा था कि भाई बारिश आ जाए और मेरी खेत हो जाएगा बढ़िया और मैं कमाऊंगा ढेर सारे पैसे। ये अपनी वाइफ को बोलता है आसमान में देखते हुए कि I think आज बारिश आएगी। देखो कैसे लिखता है वो, ऐसे बोलता है अपनी वाइफ को कि मुझे लग रहा है कि आज बारिश आएगी। तो वुमन बोलता है वो अपनी वाइफ को। एग्जाम में, में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि लेंचो ने किसको वुमन बोला, या आप एनसीईआरटी पढ़ के अगर कंफ्यूज हो जाओ तो, तो वो अपनी वाइफ को बोलता है नॉर्थ ईस्ट की तरफ देख के, वो उधर देख रहा होता है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन पता है ना आपको, तो उस डायरेक्शन में देख रहा होता है, वहाँ से बादल बादल होते हैं, तो वो कहते हैं वहाँ देख के I think आज हमें बारिश आ सकती है, ठीक है, आज तो भाई कुछ अच्छा हो सकता है। तो उसकी वाइफ क्या बोलती है, गॉड विलिंग, भगवान की मर्जी। तो यहाँ हमें पता चलता है कि ये लोग ना भगवान पे बहुत फेथ रखते हैं, स्पिरिचुअल पीपल है, इनकी फैमिली स्पिरिचुअल है, ठीक है। तो वो उसकी वाइफ भी कहती है हाँ भगवान की मर्जी की तो ज़रूर बारिश आएगी। और जो इस समय में क्या हो रहा है, लेंचो के जो बड़े बेटे हैं वो खेत में काम कर रहे हैं, छोटे बच्चे खेल रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं वो। इतने में ही खाना बन जाता है और लेंचो की वाइफ आवाज़ लगाती है चलो चलो सब खाना खाने के लिए बैठो। अब जैसे ही वो सब लोग खाना खाने बैठते हैं तो लेंचो की ने जो कहा होता है ना कि अरे आज बारिश आएगी, वो बात सच हो जाती है। वहीं नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से काले घने बादल आते हैं और बहुत ज़ोर ज़ोर की बारिश होनी शुरू हो जाती है। लेंचो देखता है और उसको बड़ा हैप्पी फील होता है कि भाई अगर बारिश आ गई मेरी फसल पक जाएगी और मैं कमाऊंगा ढेर सारे पैसे। तो वो घर से बाहर जाता है फील करने के लिए रेन को, यानी कि बारिश को, सुहावने मौसम को, प्लेजर का जो है अच्छा सा उसको इतना अच्छा फील हो रहा था उसको, तो वो कहता है चलो बाहर चलते हैं, बारिश को ज़रा एंजॉय करके आते हैं। वो बारिश को देखता है तो वो अपने वाइफ को और अपनी फैमिली को बोलता है कि ये तो ना न्यू कॉइन्स है, यानी कि ये बारिश नहीं हो रही है, ये तो हमारे लिए पैसे बरस रहे हैं आसमान से। क्यों कहता है वो ऐसे? क्योंकि अगर बारिश होगी उसकी फसल बेहतरीन हो जाएगी तो वो पैसे कमाएंगे। वो कहता है ये जो छोटी छोटी बारिश की बूंदें हैं ये पाँच सेंट्स है और जो बड़ी वाली बारिश की बूंदें हैं ये दस सेंट्स है। तो याद रखना एग्जाम में क्वेश्चन भर के आएंगे इस यहाँ से, ठीक है। इस तरीके से वो बारिश की बूंदों को किससे कंपेयर करता है? सिक्कों से। छोटी वाले पाँच, बड़े वाली दस, ठीक है। इस तरीके से वो उनका कंपैरिजन करता है। अभी लेंचो बड़ा खुश है, बच्चे भी बड़े खुश हैं और एकदम से बारिश होते होते क्या होता है, सडनली तूफान आना शुरू हो जाता है, बहुत घनी घनी हवाएं चलनी शुरू हो जाती है और एकदम से वो जो बारिश थी चल रही थी वो ओलों की बरसात में बदल जाती है। कहते हैं ओलों को इंग्लिश में, हम लोग भी कलेक्ट करते हैं कभी कभी हमारे घर पर अगर ओलों की बारिश आती है तो ऐसा ही होता है, हेल स्टोन बरसने शुरू हो जाते हैं।
स्टोन के ओले आप
जब ओले बरसते हैं तो लेंचो डर जाता है क्योंकि ओले बरसना उसकी फसल के लिए सही नहीं है। भाई ओले फ-, बरसेंगे तो ऑब्वियसली पूरी फसल खराब हो जाएगी।
तो लेंस
जो जब उन ओलों को देखता है तो वो परेशान हो जाता है, बट वहाँ जो उसके छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो परेशान नहीं होते। देखो यहाँ पे हमें केयर फ्री एटीट्यूड दिखाया जा रहा है। एक छोटे बच्चों का एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, बच्चे पहले खेल रहे थे, ओले बरस रहे तो उनको टेंशन नहीं हो रही है खेत खराब हो जाएगा, नहीं, वो जाके उनको कलेक्ट करना शुरू कर देते हैं। और लेंचो कहता है कि हाँ अब ये जो ओले हैं ना ये तो सिल्वर कॉइन्स के जैसे लग रहे हैं, बट वो जो है ओले उसके लिए अच्छे नहीं थे। धीरे धीरे क्या होने लगता है, बच्चे इधर उधर वो ओले कलेक्ट कर रहे होते हैं, फ्रोजन पर्ल्स लग रहे हैं वो ओले, बिल्कुल ऐसे जैसे पर्ल्स होते हैं ना जो वो, अ, समुद्र में से निकलते बिल्कुल वैसे लग रहे थे, फ्रोजन पर्ल्स वो ओले। बट वो ओले कोई फ्रोजन पर्ल्स नहीं थे, वो लेंचो के लिए मुसीबत लेकर आए थे, ठीक है। बहुत देर तक बारिश होती रहती है ओलों की, लेंचो कहता है कुछ देर में चल जाए तो ठीक है, नहीं होता भाई, एक डेढ़ घंटे तक बारिश होती रहती है। जब बारिश रुकती है, ओलों की बरसात रुकती है, लेंचो अपनी फील्ड में जाता है, बिल्कुल बीचम बीच में जाके खड़ा होता है, बहुत निराश बहुत परेशान होता है गाइस वो, क्योंकि उसकी फील्ड पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। ऐसा लग रहा था किसी ने पूरे के पूरे खेत के ऊपर नमक छिड़क दिया हो, सफ़ेद रंग के ओले पूरे में गिर चुके थे और सारी की सारी फसल जो है हमारे लेंचो भाई की ख़राब हो गई थी।
क्योंकि क्यों क्योंकि।
लेंचो बड़ा परेशान हो जाता है और कहता है कि अगर प्लेग ऑफ लॉक्स होता तो भी इतना नुकसान नहीं होता। ये टिड्डी नाम का एक कीड़ा होता है, इंसेक्ट होता है, ये झुंड बना के अटैक करते हैं।
फसलों के ऊपर तो बहुत नुकसान होता है। हमारे इंडिया में भी फार्मर्स का कई बार बहुत नुकसान होता है इसकी वजह से। तो फार्मर कहता है, ये लेंचो कहता है कि अगर ये भी आई होती ना, टिड्डियों का भी झुंड आया होता, लॉक्टस का भी झुंड आया होता, तो भी इतना नुकसान नहीं होता जितना ये बरसात कर दी है ओलों वाली बरसात ने। परेशान, बहुत परेशान होता है, पूरी फैमिली बहुत परेशान होती है पूरी रात। वो कहते हैं अरे पूरे साल की मेहनत ख़राब गई हमारी, अब कौन हमारी मदद करेगा, इस साल तो शायद हमें भूखा सोना। तो उनकी पूरी फैमिली उस दिन बहुत परेशान होती है। बट वहीं पे लेंचो अपनी फैमिली को समझाता है, डोंट बी अपसेट, परेशान मत हो, कोई भी भूखा नहीं मरता है, कभी ऐसा नहीं होता, no one dies of hunger. और सबके मन में एक उम्मीद भी थी कि गॉड उनकी हेल्प ज़रूर करेंगे, क्योंकि उनकी फैमिली गॉड में बहुत भरोसा करती थी। तो ऐसा ही होता है। अब संडे का दिन आता है, भाई हेड ऑफ फैमिली तो लेंचो ही है ना, तो डिसीजन तो उसे ही लेना था। तो संडे का दिन आता है, संडे को सुबह चार पाँच बजे की बात है। लेंचो डिसाइड करता है कि वो भगवान को एक लेटर लिखेगा, तभी चैप्टर का नाम है a letter to God. Lencho सोचता है कि मैं भगवान को एक लेटर लिख के उनसे कुछ पैसों की मदद मांगता हूँ। अब आप सोचो कैसा विश्वास है इस इंसान का कि ये प्रे नहीं कर रहा है जाके कि मुझे पैसे दीजिए, नहीं, वो एक लेटर लिख रहा है और उसे पूरा यकीन है कि उसको रिप्लाई आएगा। और लेंचो जो है गाइस, इसके में बुक के बारे में, इसके बारे में बता रखा है कि बहुत मेहनती इंसान है, he is ox of a man लिखा है। ऑक्स ऑफ अ मैन मतलब बहुत मेहनती इंसान है, फिर भी इसे पढ़ना लिखना आता है। फार्मर है ये, बट इसे एजुकेटेड है, इसे पढ़ना लिखना आता है। तो ये लेटर लिखता है और जो है गॉड को अपनी पूरी प्रॉब्लम आता है कि भगवान जी मेरी जो है ना फील्ड पूरी ख़राब हो गई है और अब मुझे सौ पेसोस चाहिए। पेसोस क्या है गाइस, ये मैक्सिको की करेंसी है, जैसे हमारी करेंसी रुपीज़ है ना वैसे ही। कहता है कि मुझे सौ पेसोस चाहिए, इतने सारे पैसे मुझे इसलिए चाहिए क्योंकि कुछ साल के लिए जब तक मेरा ये अगले साल तक जब तक मेरी फसल नहीं दोबारा उगेगी तब तक के लिए मुझे अपने घर का खर्चा चलाना है, और प्लस नई फसल बोने के लिए भी जो बीज आएंगे ऑल that, उस सब के लिए मुझे सौ पेसोस इन टोटल चाहिए, प्लीज़ आप मेरी मदद कीजिए। लेटर लिखता है, संडे को सुबह जाता है, जाके पोस्ट ऑफिस के अंदर उसे पोस्ट कर देता है। एंड जो है गाइस अब हम जानते हैं कि क्या होता है आगे, ठीक है। तो वो जाके ना पोस्ट ऑफिस में उसको पोस्ट करता है। अब आप सोचो कि उसने क्या लिखा होगा, अगर आपको कोई भी लेटर पोस्ट करना हो तो उस पर कोई एड्रेस तो ज़रूरी है ना, तो लेंचो उस पर लिख देता है सिर्फ टू गॉड, और ये एग्जाम में क्वेश्चन में आएगा ज़रूर, तो इसे याद रखो। तो वो उस पर सिर्फ टू गॉड लिख देता है और पोस्ट कर देता है। वहाँ पे पोस्ट ऑफिस के अंदर यही वाला लेटर पोस्टमैन के हाथ में आता है, तो वो बड़े कंफ्यूज होते हैं कि भाई ये कौन सा एड्रेस है, ये किसको पोस्ट करेंगे हम, और हंसने लगता है, मजाक उड़ाने लगता है, कॉमिक वे में लेता है उसको कि भाई अपनी लाइफ टाइम में उसने कभी ऐसा कोई एड्रेस नहीं देखा था। तो वो पोस्टमैन कंफ्यूज होके अपने हेडमास्टर के पास जाता है, यानी कि पोस्ट मास्टर के पास, जो उनकी ब्रांच का बॉस था ना, उनके केबिन में जाके उनको वो प्रोवाइड देता है वो लेटर। तो वो जो पोस्ट मास्टर है वो कैसे हैं, वो ना बड़े फ़नी से इंसान है और बहुत दिल के बहुत साफ और अच्छे इंसान है, एमिएबल, क्यूट, प्लेजेंट से, मोटू से हैं वैसे ये बड़े बड़े फ़नी से फ्रेंडली से इंसान है। तो वो जैसे वो लेटर को देखते हैं भाई वो बड़े हैरान, और भैया ये कैसा इंसान है, क्या फेथ है इसका, ठीक है भाई लाइफ में प्रॉब्लम तो सबके आती है, बट हाँ इतना भरोसा कि लेटर लिख रहा है, तो वो बड़े हैरान हो जाते हैं। और वो जो है ना पहले तो हंसते हैं, हाँ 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 भाई मेरी तो इतने सालों की जॉब है, मैंने तो आज तक कोई ऐसा लेटर नहीं देखा।
और फिर एक मिनट में सोचते हैं कि गाइस ऐसा फेथ होना भी ना, ऐसा विश्वास होना भी बहुत कमाल की चीज़ है। और कहते हैं अपने सारे वहाँ पोस्ट ऑफिस के लोगों को कि मैं मदद करूँगा इस इंसान की, जो भी इस लेटर में लिखा होगा मैं इसको जवाब दूंगा, ठीक है। तो वो लेटर को ओपन करके पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे ही वो उसमें पढ़ते हैं तब उन्हें समझ में आता है कि सिर्फ एक जवाब नहीं चाहिए, साथ में कुछ पैसे भी चाहिए। बट वो, वो पढ़ने के बाद भी बिल्कुल ना अपने डिसीजन पे पक्के रहते हैं। वो कहते हैं ठीक है, अगर इस इंसान को पैसों की ज़रूरत है तो हम सब मिलके इसकी मदद करते हैं। वो अपने तरफ से अपनी सैलरी का कुछ पैसे देते हैं, पोस्ट ऑफिस का हर एम्प्लॉय कुछ कुछ पैसे देते हैं, वो अपने किसी फ्रेंड फैमिली वालों से भी as a act of charity ना, कि एक भले इंसान की मदद करने के लिए वो पैसे इकट्ठे करने शुरू हो जाते हैं। जो पोस्ट ऑफिस के हेड थे, बॉस थे ना, पोस्ट मास्टर जी, वो तो देखो कितने भले इंसान हैं वो, कि उन्हें लगा कि ये आदमी का इतना भरोसा है, मेरा तो नहीं है ऐसा, तो मैं इस आदमी का भरोसा नहीं टूटने दूंगा, तो इसलिए वो हेल्प करते हैं। बट जो भी होता है ना गाइस, वो पूरे सौ पैसों इकट्ठे नहीं कर पाते, वो सत्तर पैसों से इकट्ठे कर पाते हैं। तो वो कहते हैं चलो ठीक है, सत्तर ही जो है मैं इकट्ठे कर लेता हूँ। वो उस सबको सत्तर पैसों उसको एक एनवेलप में डालते हैं और उसके ऊपर लिख देते हैं, लिख देते हैं गॉड।
और उसके ऊपर
अब भाई सिंपल वो सिर्फ गॉड लिख देते हैं। लेंचो ने लिखा था टू गॉड और ये लिख देते पोस्ट मास्टर जी गॉड, कि लेंचो का लगे भाई भगवान भेजा है। वो उन्होंने ऐसे नहीं करा कि लेंचो को जाके एहसान जताए कि नहीं भाई ये देखो ये हम सब ने तुम्हारे लिए पैसे इकट्ठे करने, नहीं, उनको लेंचो का भरोसा जो भगवान पे था उसे बरकरार रखना था। गॉड पे जो उसका भरोसा था वो नहीं टूटना चाहिए वो चाहते थे, तो वो सिर्फ गॉड लिख के वो लेंचो के लिए लेटर बना देते हैं। लेंचो आ जाता है अगले संडे, भाई लेंचो अंकल की तो आप भाई ये देखो विश्वास देखो कि अगले संडे ये अपना लेटर लेने पहुंच भी जाते हैं, इन्हें पता था रिप्लाई आएगा। ये लेटर लेने पहुंचते हैं तो एक पोस्टमैन इनको खुद अपने हाथों से लेटर देते हैं, क्योंकि वो बड़े एक्साइटेड थे कि लेंचो पढ़ेगा लेटर को और देखेगा पैसे हैं उसके अंदर। वहीं पे वो जो पोस्ट मास्टर थे, वो जो बड़े वाले हेड थे ना, वो अपने केबिन में से देख रहे होते हैं लेंचो को कि उसका एक्सप्रेशन कैसे होंगे पैसों को देख के।
तो फिर
तो लेंचो लेटर ओपन करता है और उसके अंदर से पैसे निकलते हैं और कोई स्लाइटेस्ट भी सरप्राइज नहीं था उसके एक्सप्रेशन में। यानी कि अगर आप खुद सोचो, अगर आपको भगवान की तरफ से रिप्लाई आ जाए तो आप एक्साइटेड तो होगे, कुछ होते होगे अरे भाई मैंने तो ऐसे ही लिख दिया था। नहीं, लेंचो के मुंह पे बिल्कुल सरप्राइज नहीं होता। इनफैक्ट ऐसा हो कि उसे पता ही था कि हाँ भाई उसका लेटर आएगा। वो पैसे निकालता है और गिनना शुरू करता है और उस-, उसी समय उसके फेस पर गुस्सा सा आ रहा होता है, ठीक है। वो क्या करता है, पैसे गिनता है और अपने मन में कहता है यार भगवान जी तो गलती नहीं कर सकते, ऐसा तो नहीं है भगवान जी मुझे जितने पैसे मैंने मांगे कुछ उससे कम दे दे। कंफ्यूज सा हो जाता है। फिर क्या करता है, जाता है वहाँ पे पब्लिक राइटिंग डेस्क पे पेपर पेन वगैरह लेता है और एक लेटर लिखता है बड़े गुस्से से में। लेटर लिखने के बाद उस पर स्टैंप लगा के जाके उसको पोस्ट कर देता है और वापस चला जाता है अपने घर। अब इतने में ही बाकी पोस्टमैन जो हैं उनमें से एक पोस्टमैन जो है उसी लेटर को निकालता है जो अभी अभी लेंचो ने पोस्ट करा, उसे खोलता है और पढ़ता है और उसमें पता है क्या लिखा होता है कि आप हैरान हो जाओगे, ऐसा लगेगा भाई का ज़माना ही नहीं रहा है इसको लेटर को पढ़ के। वो पोस्टमैन पढ़ते हैं कि उस लेटर में लेंचो ने लिखा होता है कि गॉड जितने पैसे मैंने आपसे मांगे थे ना सौ पैसे, उसमें से सिर्फ सत्तर ही मेरे पास आए हैं, प्लीज़ मेरे बाकी बचे हुए तीस पैसों से मुझे दे दीजिए, बट हाँ आपके बाद जब मेरे बाकी बचे हुए पैसे देंगे तो पोस्ट ऑफिस के थ्रू मत देना। ये जो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ है ये बंच ऑफ क्रूक हैं। क्रूक मतलब होता है डिसऑनेस्ट पर्सन, चोर उचक्के टाइप के, क्रिमिनल टाइप के, जो चोरी करते हैं, एक मतलब कि डिसऑनेस्ट टाइप के लोग। तो वो लिख देता है कि भाई ये पोस्ट ऑफिस के लोग ना डिसऑनेस्ट है, इन्होंने मेरा पैसा चोरी कर लिया है, तो अगली बार बचे हुए तीस पैसों यहाँ से मत भेजना। और यहाँ आपका चैप्टर एंड। तो अब पता नहीं भैया वो पोस्ट मास्टर को कैसा फील हुआ होगा, ये तो नहीं बताया है हमें आगे ऑथर ने कि चैप्टर के एंड में कि वो लेटर पढ़ने के बाद उन्हें कैसा फील हुआ कि भाई उन्होंने भलाई का काम करा और जो है लेंचो उन्हीं के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है कि उन्होंने पैसे चोरी कर लिए हैं। बट फिर भी कहावत है ना कि नेकी कर दरिया में डाल, यानी कि अगर आप किसी की मदद करें तो कभी ये उम्मीद ना रखिए कि वो आके थैंक यू करेंगे। आपने जो मदद की है उसका फल आपको एक दिन ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पे आपका ये चैप्टर हो जाता है कंप्लीट। एक बार पचास सेकंड में इसे समराइज़ कर लेते हैं। लेंचो है उसका फील्ड है, फील्ड हो जाती है ख़राब ओलों की बरसात से, तो वो पैसों के लिए मदद मांगता है भगवान जी से, एक लेटर लिखता है, सौ पैसों मांगता है। लेटर देखते हैं पोस्ट मास्टर के बॉस और वो इकट्ठे करते हैं लेंचो के लिए seventy pesos as a act of charity. ठीक है, सेवेंटी पेसोज जब लेंचो को मिलते हैं तो उसे गुस्सा आ जाता है, उसे लगता है कि पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ ने ही बाकी बचे हुए तीस पैसोज चुराए होंगे, तो वो भगवान को एक और लेटर लिख देता है, उसमें कहता है बाकी बचे हुए तीस पेसोज मेल से मत भेजना क्योंकि ये डिसऑनेस्ट हैं पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़। और चैप्टर बहुत सिंपल से एंड हो जाता है। तो मैं चलती हूँ with this guys, bye bye, take care, best of luck. ये आपका चैप्टर फुली कंप्लीट हो चुका है। आई होप ये चैप्टर आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगा होगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग है हमारे पूरी बुक के चैप्टर्स। तो अभी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में जहाँ अगला चैप्टर पढ़ेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिए, सारी प्लेलिस्ट गिवन है। पिंड कमेंट को चेक कर लीजिए, फर्स्ट कमेंट को, वहाँ इसके क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे। और नोट्स के लिए गाइस, अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए कि भाई एनसीईआरटी बस एक बार रीड कर लिया, बाकी नोट्स हो ऐसे कि कभी भी पढ़ना हो एग्जाम से पहले, यूनिट टेस्ट से पहले, तो उनके लिए नोट्स का लिंक गिवन है। ये देखो मेरे INSTAGRAM ID है, यहाँ पे सभी नोट्स गिवन है, समरी गिवन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बैक क्वेश्चन, सारा स्टडी मटेरियल गिवन है, you can go and check it out. मेरी चैनल के कम्युनिटी पे भी नोट्स गिवन है, वहाँ से भी देख सकते हो अगर इंस्टा नहीं चलाते हो तो। तो ये दो जगहों से आपको मेरे स्टडी नोट्स मिल जाएंगे, you can go and access. मैं चलती हूँ, bye, take care and best of luck.